हे गाइस आज बनाने वाले हैं ताजा प्रेस अम्रूद से बहुती बढ़िया सबची रेस्पी इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो कड़ाई में जीरा डालेंगे जीरा बुनने के बाद इसमें डालेंगे घटा हुआ लैसुन और लैसुन को यहां पे अच्छी तरीके से इसके बाद इसमें डालेंगे प्याज अब इसके बाद यहां पे प्याज अच्छी तरीके से बुन गया अब मिर्ची डाल लेंगे और इसको भी अच्छी तरीके से बुन लेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे कटे हुए अमरूद है अगर आप मेरी यूटूब चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करने साथ में वैल एकन को भी प्रेश कर लें इसको अची तरीके से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे कुछ मसाले एक बार आप इस तरीके की रेस्पी जरूर बना के ट्राइ करें सबसे पहले यहाँ पे लेंगे कास्मीरी मिर्च हल्दी पाउडर लाल मिर्ची पाउडर और साथ में दनियो पाउडर अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे आप लोग इस तरीके से एक बार ये रेस्पी बना के जरूर ट्राइ करें यह आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आईगे आपको यहां पर टेस्ट के अनुशा नमक ले लेना है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके पकने के लिए छोड़ देंगे यह बहुत ही जल्दी पक जाती है चार से पांच मिनट लगेंगे इसको पकने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है यह अलकाल का पानी भी छोड़ देते हैं अमरूद इसलिए इसमें पानी बिलकुल भी नहीं डालेंगे और पकने के बाद इसमें को कर दो